हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स मैं SHRI RAM ACADEMY से संतोषी कुशवाहा, ठीक है? आज हम क्लास नाइन्थ का चैप्टर टू एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है? इसमें क्या है? मित्रता। मित्रता यानी फ्रेंडशिप, ठीक है ना? ले, इसमें सबसे पहले हम देखेंगे लेखक का परिचय, ठीक है? तो लेखक का परिचय देखे, देखते हैं। इनके जो राइटर हैं मित्रता पाठ के, तो वो कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल, है ना? ये हमारे पार्ट दो में है। मित्रता के जो राइटर हैं वो है कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल, ठीक है। हिंदी के आलोचना के शिखर पुरुषार्थ आचार्य रामचंद्र शुक्ल निबंधकार और श्रेष्ठ समालोचक, इतिहासकार और अनुवादक के रूप में स्थापित हुए, ठीक है ना। ये आलोचक, आलोचना और समालोचक दोनों है, है ना। आलोचना और समालोचक मतलब होता है जब कोई निबंध है ना लिखा जाता है या कोई ग्रंथ लिखा जाता है या कोई पुस्तक लिखी जाती है तो उसमें कुछ उसकी आलोचनाएं, यानी उसमें अपवाद क्या है उसके बारे में, और समालोचक यानी क्या समान है इसमें, है ना, दूसरे ग्रंथों के बजाय। ये होता है आलोचना और समालोचक, ठीक है। तो आगे देखिए, शुक्ल जी का जन्म उत्तर प्रदेश के नई ए, के बस्ती जिले के आगोना नामक ग्राम में हुआ था। कहाँ हुआ था आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म? ये याद रखिएगा आप, है ना। उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले के अगोना नामक ग्राम में हुआ था। नागरी प्रचारणी पत्रिका के संपादन के साथ साथ आपने अनेक अन्य अनेक ग्रंथों का भी संपादन किया, ठीक है ना। संपादन होता है जो कंपोज करते, जो पुस्तक छपवाते हैं, ठीक है ना। ऐसा अपनी मननशील, गंभीर और विश्लेषणात्मक निबंध शैली के कारण आप हिंदी साहित्य की निबंध विधा के युग प्रवर्तक रचनाकार बने, ठीक है ना। ये बहुत ही टैलेंटेड थे, ठीक है ना। इनमें बहुत सी प्रतिभा थी, इस कारण इन्हें क्या हुआ, सबसे पहले ये क्या बने, नगरी प्रचारणी पत्रिका के संपादन हुए, साथ साथ अनेक ग्रंथों का संपादन किया और अपनी मननशील और गंभीर और विश्लेषणात्मक निबंध शैली के कारण आप हिंदी साहित्य की निबंध विधा के युग प्रवर्तक रचनाकार बने, ठीक है। चिंतामणि भाग एक दो तीन, हिंदी साहित्य का इतिहास, हिंदी काव्य में रहस्यवाद आदि आपकी प्रमुख रचनाएं हैं। इनकी रचनाएं कौन कौन सी हैं, है ना। क्या है ना, क्वेश्चन जैसे आता है ऑप्शन में तो उसमें आपको दे सकता है कि चिंतामणि के कौन से भाग का रचनाकार आचार्य रामचंद्र शुक्ल है, या हिंदी साहित्य का इतिहास किसने लिखा है ना ना उसमें कई आ जाएंगे, चार रहेंगे, तो हिंदी हिंदी साहित्य का इतिहास इसमें हम ऑप्शनल में सही कर देंगे, ठीक है ना। हिंदी काव्य में रहस्यवाद आदि आपकी प्रमुख रचनाएं हैं, है ना। हिंदी साहित्य का इतिहास और हिंदी काव्य में रहस्यवाद, ये बहुत बड़ी चीज़ें हैं। ये साधारण पुरुष, ये साधारण मानव नहीं कर सकता है, ये ऐसे विलक्षण शुक्ल जी ही कर सकते हैं, ठीक है ना।
इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं, ठीक है ना। उसमें दो चार रच, तीन रचनाएँ कोई और दी जाएँगी और इसमें से एक हिंदी साहित्य का इतिहास, हिंदी काव्य का रहस्यवाद, चिंतामणि दे दिया जाएगा। तो आपको मालूम रहेगा कि चिंतामणि यह हिंदी साहित्य का इतिहास शुक्ल जी ने ही लिखा था, ठीक है ना। साहित्यिक दृष्टि से शुक्ल जी की भाषा परिष्कृत और परिमार्जित और तत्सम तत्सम शब्दावली से युक्त है। तत्सम का मतलब होता है संस्कृत से युक्त है, ठीक है ना, संस्कृत से युक्त थी, ठीक है ना। तद्भव मीन्स क्या होता है? संस्कृत का थोड़ी सुधार रूप, और तत्सम मीन्स होता है संस्कृत के समान शब्द। आचार्य जी ने अपनी भाषा उर्दू फारसी शब्दों का स्वाभाविक रूप में प्रयोग किया है, ठीक है ना। अपनी अपनी भाषा यानी कि आचार्य जी ने अपनी भाषा में उर्दू फारसी शब्दों का भी स्वाभाविक रूप से प्रयोग किया है, ठीक है ना। इन्होंने संस्कृत हिंदी के साथ साथ उर्दू और फारसी शब्दों का भी अपने निबंध में, साहित्य में क्या किया है, प्रयोग किया है, ठीक है ना। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जो परिचय था यहाँ पर इतना ही दिया गया है, हम इतना ही जानने की अभी कोशिश करें, ठीक है ना। बस इसको रटना नहीं है, बस एक दो नज़र ध्यान से देखना है, बस हो गया, ठीक है ना। तो हमको ये मालूम है कि हिंदी आलोचना के शिखर पुरुष आचार्य रामचंद्र शुक्ल क्या थे, निबंधकार थे। क्या थे? निबंधकार थे। जैसे ब्लैंक्स आएगा तो यहाँ पे निबंधकार हमको फिल करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद श्रेष्ठ समालोचक थे, तो उसमें ब्लैंक्स में ऐसा भी आ सकता समालोचक, है ना। तो आलोचना भी थे, आलोचक भी थे, समालोचक भी थे, ठीक है। इस तरह से जन्म कहाँ हुआ था? उत्तर प्रदेश में हुआ था, है ना। कौन सा गांव था? अगोना, ठीक है। और उनके ग्रंथ का संपादन कौन कौन से ग्रंथों का किया था, ये भी आपको याद रखना है। फिर रचनाएं उनकी क्या थी, है ना। तो ये पांच फैक्ट हैं, ठीक है ना। इनको क्या करना, हमको उंगलियों में ऐसे गिन के और कहते हैं याद रखना है, ठीक है ना, सिंपल सा। अब देखते हैं मित्रता पाठ का जो केंद्रीय भाव है, है ना, सेंटर ऑफ व्यू, वो क्या कहता है। प्रस्तुत निबंध विचार प्रधान है। क्या है? विचार प्रधान है। हमारे भाव, हमारी फीलिंग्स, है ना, ये विचार, भाव विचार प्रधान है। इसमें मित्रता से संबंधित विभिन्न पक्षों का गहनता से विचार किया गया है। सच्चा मित्र अच्छा पथ प्रदर्शक तथा सत्प्रेरक होता है। लेखक ने इन उदाहरणों, अनेक उदाहरणों से स्पष्ट किया है, ठीक है ना। लेखक ने एक बताया है कि जो सच्चा मित्र होता है वह हमारा किस प्रकार से क्या होता है, पथ प्रदर्शक होता है, यानी कि राह दिखाने वाला होता है। पथ प्रदर्शक मतलब क्या होता है? राह दिखाने वाला। तो लेखक ने अनेक उदाहरणों से, एग्जाम्पल से स्पष्ट किया है कि मित्र के चुनाव में सावधानी अति आवश्यक है, क्योंकि कुसंगति का दुष्प्रभाव मनुष्य को अवनति की ओर ले जाता है और सच्चा मित्र जीवन के सभी पड़ावों को औषधि की तरह कार्य करता है, ठीक है ना। यानी कि अवनति का कुसंगति यानी कि अच्छी संगति नहीं, ठीक है ना, कुसंगति।
और अवनति का मतलब होता है उन्नति ना होना, ठीक है। सच्चा मित्र जीवन के सभी पड़ावों पर औषधि का कार्य करता है। अगर कोई अच्छा मित्र है, विश्वास पात्र है, सही है, तो हमारा क्या करेगा वह औषधि की तरह, जैसे बीमारी को औषधि ठीक करती है ना, वैसे ही सच्चा मित्र हमारे जीवन को ठीक कर देता है, ठीक है। तो हमारा क्या ये हो गया कि लेखक का परिचय, मित्रता है ना, का केंद्रीय भाव, ठीक है। अब हम आते हैं लेसन पर, ठीक है। तो लेसन को बड़े ध्यान से सुनिएगा, बस इंटरेस्ट लेके, है ना, बोरिंग नहीं करना हम अपने आप को, और ना हम होना चाहते हैं, ठीक है। तो क्या करेंगे, बस इंटरेस्ट लेके कहानी जैसा आप सुनते जाइए और कुछ नहीं है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जब कोई युवा पुरुष अपने घर से बाहर निकलकर बाहरी संसार में अपनी स्थिति जमाता है, तब पहली पहली कठिनता उसे मित्र चुनने में पड़ती है। यदि उसकी स्थिति बिल्कुल एकांत और निराली नहीं रहती तो उसकी जान पहचान के लोग धड़ाधड़ बढ़ते जाते हैं। अगर वह एकांत नहीं है, एकांतवासी नहीं है, यानी अकेला रहना अगर पसंद नहीं करता है, सबके साथ मेल जोल बढ़ाता है और चंचल है, तो सहज उसके बहुत सारे मित्र बन जाएँगे। कहने का मतलब ये है इस लाइन का। और थोड़े ही दिनों में कुछ लोगों से में उसका हेल मेल हो जाता है। यही हेल मेल बढ़ते बढ़ते मित्रता के रूप में परिणत हो जाता है, है ना, यानी कि मित्रता के रूप में बदल जाता है, परिणत, ठीक है ना, जुड़ जाता है। मित्रों के चुनाव की उपयुक्तता पर जी उसके जीवन की सफलता निर्भर होती है, है ना। मित्र कैसा होना चाहिए यह डिसाइड अगर युवा अवस्था में हम कर लेते हैं तो क्या हो जाता है, वह जीवन की सफलता निर्भर करती है। नहीं कि अगर अच्छा फ्रेंड मिल गया हमको तो बताएगा हमको क्या पढ़ना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए, नहीं यार हमको इस लाइन में जाना चाहिए, ऐसा सब आप लोग बातें करते हैं ना। जो हमारा जो दोस्त होता है वो जब हमसे बढ़ के होता है तो हमें उससे कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है और यही हमारी सफलता सिद्ध करता है। क्योंकि संगति का गुप्त गुप्त प्रभाव हमारे आचरण पर बड़ा भारी पड़ता है, ठीक है ना। संगति यानी कि हमारा साथ, हमारी जो संगति है, हमारे जो दोस्त हैं, वह हम वो कैसे हैं, इसका प्रभाव हमारे चरित्र पर, आचरण जिसे कहते हैं आचरण ही व्यवहार पर भारी पड़ता है। हम लोग ऐसे समय में समाज में प्रवेश करके अपना कार्य आरंभ करते हैं, जबकि चित्त कोमल और हर तरह का संस्कार ग्रहण करने का योग्य रहता है, ठीक है। जबकि हमारा जो चित्त होता है कोमल और हर तरह का संस्कार ग्रहण करने के योग्य होता है, ठीक है ना। हम जब बाहर जाते हैं उस अवस्था में हम एलेवेंथ या ट्वेल्थ में होते हैं, है ना, जैसे हम कोई तैयारी करने जाते हैं उस समय हमको हम जब मित्र का चुनाव करते हैं तो बहुत सोच समझ के करना चाहिए, ठीक है ना। इसीलिए यहाँ पे कवि ने, शुक्ल जी ने कहा है कि हमारा चित्त जो होता है वह कोमल और हर तरह से संस्कार ग्रहण करने के लिए योग्य होता है। ये अवस्था ही ऐसी होती है कि हम क्या है, बहुत सारी चीज़ें अपने अंदर एडॉप्ट कर ले और जीवन भर उसका निर्वाह करते रहें। हमारे भाव अपरिमार्जित और हमारी प्रवृत्ति अपरिपक्व होती है, ठीक है ना। हमारे जो भाव होते हैं क्या होते हैं, ये कहते, कैसे होते हैं? हमारे जो भाव होते हैं, वह कैसे होते हैं? अपरिमार्जित, ठीक है ना? अपरिमार्जित और प्रवृत्ति अपरिपक्व होती है, यानी कि हम क्या है, बहुत सारी चीज़ों से क्या होते हैं, जानकार नहीं होते हैं, ठीक है ना? तो इसे अपरिमार्जित कहा जाएगा। और अपरिपक्व यानी क्या कहा जाएगा, हम परिपक्व नहीं रहते हैं कि क्या सही है क्या गलत है, ठीक है ना? अगर उस वक्त हमको सही सच्चा हमको साथी मिल जाता है तो क्या हो जाता है, हमारी कठिनाइयों से हमको मुक्त कर देता है, ठीक है। अपरिमार्जित जो शब्द है यहाँ पे इसका अस्वच्छ है ना, जान पह उसकी यानी कि उसको ज्ञान ना होना, इस प्रकार से, ठीक है। आगे हम देखते हैं कहाँ पर थे। हम लोग कच्ची मिट्टी की मूर्ति के समान रहते हैं, जिसे जो रूप चाहे, जिसे जो जिसे जो जिस रूप में चाहे उस रूप का करे, चाहे राक्षस बनाए चाहे देवता, ठीक है ना। हम मिट्टी के बने होते हैं, ये हमारी अवस्था है सीखने की, ठीक है ना। बाल्यावस्था में जब बच्चा 11 वर्ष से 12 वर्ष से स्टार्ट हो, स्टार्ट होता है, सॉरी सिक्स वर्ष से बाल्यावस्था में शुरू होता है, उस वक्त से किशोरावस्था तक 18, 19, 20 साल तक किशोरावस्था होती है। उस काल में जो बच्चा सीख पाता है वो उसकी मित्रता और रहन सहन बहुत इफेक्टिव रहता है, ठीक है ना। तो क्या कहा गया है कि राक्षस बनाए या चाहे देवता, जो हमसे अधिक दृढ़ संकल्प के हैं, क्योंकि हमें उनकी हर एक बात बिना विरोध के मान लेनी पड़ती। जो बहुत दृढ़ संकल्पी होते हैं, बहुत स्ट्रिक्ट होते हैं, तो उनमें हम क्या उनकी बातों का विरोध नहीं कर सकते हैं। पर ऐसे लोगों का साथ करना भी बुरा है, लेकिन ऐसे लोग अगर हम साथ कर लेंगे तो भी बुरा है, क्योंकि अगर हम बोल ही नहीं पाते, अपनी अभिव्यक्ति नहीं दे पाएंगे, तो फिर क्या मतलब हमारी ऐसी फ्रेंडशिप का। जो हमारी ही बात के को ऊपर रखते हैं, क्योंकि ऐसी दशा में ना तो हमारे ऊपर कोई दबाव रहता है और ना ही हमारे लिए कोई सहारा रहता। और कुछ ऐसे लोग होते हैं जो बहुत दृढ़ होते हैं, तो हम उनके सामने कुछ बोल नहीं सकते हैं, और मान लो बहुत लो लोग हैं जो अपनी अभिव्यक्ति हमें नहीं दे सकते हैं, है ना, और हमारी बात को श्रेष्ठ मानते हैं, तो जब हम कभी कुछ बुरा बोल देंगे तो वो क्या है, डिसाइड नहीं कर पाएंगे कि हम बुरे हैं, और हम उससे क्या है, हम उस बुरे से हम बहुत बुरे बन जाएंगे, ठीक है ना। तो ऐसा भी नहीं है कि बहुत ही दृढ़ संकल्पी या बहुत ही निम्न स्तर का, ठीक है ना, हमें कोई दोस्त मिले, ये भी सही नहीं है, और ना ही हमारे लिए कोई सहारा रहता। दोनों अवस्थाओं में जिस बात का भय रहता है उसका पता युवा पुरुषों को प्रायः बहुत कम होता है, ठीक है ना। इन दोनों बातों में युवा पुरुषों को प्रायः बहुत कम होता है, है ना। जब हम युवा अवस्था में होते हैं तो हमें यह विवेक जो होता है बहुत कम होता है। यदि विवेक से काम लिया जाए तो यह भय नहीं रहता, और अगर बुद्धि से काम ले तो यह भय भी खत्म हो जाएगा। पर युवा पुरुष प्रायः विवेक से काम लेते हैं। कैसे आश्चर्य की बात है कि एक घोड़ा लेते हैं तो उसके गुण और दोष को कितना परख कर लेते हैं, पर किसी भी किसी को मित्र बनाने के में उसके पूर्व आचरण और स्वभाव आदि का कुछ भी विचार और अनुसंधान नहीं करते, ठीक है ना। सोचते रहोगे दोस्त तो बनाना है, क्या करना है, बना लेते हैं चलो, ठीक है ना। लेकिन नहीं, उस दोस्त की जो बातें हैं, उसके जो आचरण है, इतने इफेक्टिव होते हैं कि हमारे जीवन भर में छाप उसकी बनी रहती है, ठीक है ना। तो जिस प्रकार से कवि कहता है, जिस प्रकार से हम एक घोड़ा लेते हैं, ठीक है ना, उसकी जांच परख करते हैं, उसी प्रकार से हम जब किसी व्यक्ति से दोस्ती करें, ठीक है ना, तो उसके हाव भाव, उसके पूर्व विचार, वर्तमान और वह क्या सोचता है, कैसे रहता है, इन सब चीज़ों का भी मतलब रखना चाहिए और उसे जानने की कोशिश करना चाहिए, तभी हम मित्रता करें। वे उनसे सब बात बातें अच्छी ही अच्छी मानकर अपना पूरा समय, सॉरी, पर किसी मित्र बनाने से पूर्व यहाँ ये बता चुके हम, वो उससे सब बातें अच्छी ही अच्छी तरह मानकर अपना पूरा विश्वास जमा देते हैं। हंसमुख चेहरा, बातचीत का ढंग, इसमें चिन्ह लगे हुए हैं, ठीक है ना, जो शब्द विशेष हैं उनमें चिन्ह लगा हुआ है, उस पर ध्यान दें, है ना। हंसमुख चेहरा, बातचीत का ढंग, थोड़ी चतुराई या साहस, ये ही दो चार बातें किसी को देखकर लोग चटपट ही उसे अपना बना लेते हैं। हम लोग यह नहीं सोचते कि मैत्री का उद्देश्य क्या है, है ना, क्या जीवन के व्यवहार में उसका कोई मूल्य भी है। यह बात हमें नहीं सूझती कि यह एक साधन है जिससे हम आत्म शिक्षा का कार्य बहुत सुगम से कर सकते हैं, सुगम से हो जाता है। एक प्राचीन विद्वान का वचन है कि विश्वास पात्र मित्र से बड़ी भारी रक्षा रहती है। एक विद्वान ने कहा है कि अगर विश्वास पात्र में हमें मित्र मिल गया है, उससे हमारी बड़ी रक्षा होती है। जिसको ऐसा मित्र मिल जाए उसे समझना चाहिए कि खजाना मिल गया है। क्या मिल गया है? खजाना मिल गया है, ठीक है ना। विश्वास पात्र मित्र जीवन की एक औषधि है। हमें अपने मित्रों से यह आशा रखनी चाहिए कि वे उत्तम संकल्पों से दृढ़ करेंगे और दोषों और त्रुटियों से हमें बचाएंगे, ठीक है ना। हमें अपने मित्रों से अपेक्षा करनी चाहिए, आशा करनी चाहिए कि क्या करें, वो सही हो और हमें भी सही रास्ते में ले जाए, और जब हम सही रहेंगे तब भी अपने मित्रों को सही ले जाएंगे, है ना। तो हमारी त्रुटियों को हम, त्रुटियों से यानी गलतियों से हमें बचाएंगे, हमारे सत्य, पवित्रता और मर्यादा के प्रेम को पुष्ट करेंगे, यानी कि हमारी मर्यादा क्या है, हम कैसे पवित्र रह सकते हैं, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें हमें बताएंगे। जब हम कुमार्ग पर पैर रखेंगे तब हमें वो सचेत करेंगे। क्या करेंगे? हमें सचेत करेंगे, ठीक है, सचेत करेंगे कि आप क्या करें, ऐसा नहीं करें, ठीक है ना। जब हम हतोत्साहित होंगे तब हमें उत्साहित करेंगे। जब हम हतोत्साहित होंगे यानी कि हम अगर हमारा उत्साह घट गया है तो क्या करेंगे, हमें उत्साहित करेंगे, है ना, एक्साइटमेंट लाएंगे, नहीं ट्राई अगेन, और पढ़ो, ठीक है ना, अगली बार तुम्हें और अच्छे नंबर मिलेंगे, ठीक है ना।
सारांश यह है कि हमें उत्तम पूर्वक जीवन निर्वाह करने के हर तरह से सहायता देंगे। सच्ची मित्रता में उत्तम की, उत्तम से उत्तम वैद्य की सी निपुणता परख होती है। अच्छी से अच्छी माता का सा हर धैर्य और कोमलता होती है। ऐसी ही मित्रता करने का प्रयत्न प्रत्येक पुरुष को करना चाहिए, ठीक है ना। यहाँ पर कवि कह रहा है कि हमें अच्छे मित्र से ही मित्रता करनी चाहिए ताकि वह वैद्य जैसे हमारी अवगुणों को दूर करता रहे। अच्छी से अच्छी माता की तरह, जैसे जो माता होती है बहुत ही कोमल होती है और वह से पेशेंस रखने वाली होती है, ठीक है ना। उसी प्रकार से हमें मित्र भी एक माता की तरह चाहिए जिसमें सारे गुण क्या हो, विद्यमान हो, ठीक। छात्रावास में तो मित्रता की धुन सवार रहती है, ठीक है ना। अब हम जब हॉस्टल वगैरह में जाते हैं पढ़ने के लिए, ठीक है ना, किसी तैयारी करने के लिए, तो वहाँ पर क्या होती है, वहाँ पर तो मित्रता की, फ्रेंडशिप की धुन सवार रहती है। मित्रता हृदय से उमड़ी पड़ती है और पीछे जो स्नेह बंधन होते हैं उसमें ना तो उमंग, उतनी उमंग रहती है और ना ही खिन्नता, ठीक है ना। बाल मैत्री में जो मग्न, बाल मैत्री में जो मग्न करने वाला आनंद होता है वह हृदय को भेदने वाली और ईर्ष्या और खिन्नता होती है, ठीक है ना। छात्रावास में जब जाते हैं हॉस्टल के, हॉस्टल की अवस्था में पढ़ने के लिए, कोई तैयारी करने के लिए, कोई कोटा जाता है, कोई कहीं जाता है, ठीक, कोई आईआईटी जाता है, उस वक्त क्या होता है हमारे मन में बहुत सारे उथल पुथल मची रहती है, क्योंकि हमारा एडोलसेंस यानी किशोरावस्था भी उस समय होती है, ठीक है ना। आप भी जो नाइन्थ के बच्चों को भी इसी अवस्था से होकर गुजर रहे हैं, तो इसमें क्या होती है, मित्रता बनानी, है ना, और बड़ा स्नेह होता है अपने मित्र से पीछे, और बाकी जो घर वाले हैं उनसे स्नेह थोड़ी सी हट जाता है, ठीक है ना। हम अपनी दुनिया में मग्न हो जाते हैं, वही लाइन यहाँ पर कही गई है। और जैसे जो बाल मित्र होते हैं, है ना, जब हम छोटे में जो हमारे मित्र होते हैं वो किसी किसी से हमारी पड़ती है, और क्या है उस समय ना ईर्ष्या बहुत होती है, जलन बहुत होती है कि नहीं उसके पास ये चीज़ तो मेरे पास भी होनी चाहिए, तो उस मित्रता से भी खिन्नता हो जाती है। वह और कहाँ, और कहाँ ऐसी मधुरता और कहाँ ऐसी अनुरक्ति होती है, कैसा अपार विश्वास होता है, हृदय में कैसे कैसे उद्गार निकलते हैं। मैंने बताया ना उथल पुथल की अवस्था होती है, इस अवस्था से शायद आप लोग गुजर रहे हैं, ठीक है, नाइन्थ स्टैंडर्ड में हैं, तो वही चीज़ें इसमें बताई गई हैं। वर्तमान कैसा आनंदमय दिखाई पड़ता है, वर्तमान जो होता है, जो प्रेजेंट होता है, सब कुछ यही दिखता है कि जो प्रेजेंट है वही सब कुछ अच्छा है और हमको सब कुछ जो हमारे मन का है वही करना चाहिए, ठीक है ना। भविष्य की इतनी चिंता हमें नहीं होती है, ठीक है ना। तो आगे देखा भी यही है कि और भविष्य के संबंध में कैसी लुभावने वाली कल्पनाएँ मन में रहती हैं और लगता है कि नहीं हम आईआईटी कर रहे हैं और हम कोटा में हैं तो हम ये क्वालिफाइड कर लेंगे, इतने अंक हमारे आ जाएँगे और इसके बाद हम ये बन जाएँगे, वो बन जाएँगे, फिर हमारा तो जलवा ही जलवा है। ऐसी बातें दिमाग में उद्गार, ऐसे मन में कल्पनाएँ इमेजिन करते रहते हैं हम, ठीक है ना।
देखिए, कितनी जल्दी बातें लगती हैं और कितनी जल्दी मनाना होता है, यानी कितनी जल्दी बुरा लग जाता है और कितनी जल्दी मनाना भी हो जाता है अपने आप को। सहपाठी की मित्रता इस उक्ति में हृदय के कितने भारी उथल पुथल का भाव भरा हुआ है, किंतु जिस प्रकार युवा पुरुष की मित्रता स्कूल के बालक की मित्रता से दृढ़ है, शांत और गंभीर होती है। जैसे जो है ना, उस समय क्या होती है, बाल अवस्था में जो हमारी मित्रता होती है शांत और गंभीर होती है ना, इतनी उथल पुथल नहीं होती है। उसी प्रकार हमारी युवावस्था में मित्र बाल्यावस्था के मित्रों से कई बातों से भिन्न होते हैं, ठीक है ना। जो बाल्यावस्था के हमारे जो मित्र होते हैं तो वह इस अवस्था से क्या होते हैं, भिन्न होते हैं, ठीक है ना, युवावस्था से भिन्न होते हैं। मैं समझता हूँ कि मित्र चाह, चाहते हुए भी बहुत से लोग मित्र के आदर्श की कल्पना मन में करते होंगे। इस कल्पित आदर्श से तो हमारा काम जीवन की झंझटों में चलता नहीं। सुंदर प्रतिमा, मनभावनी चाल और स्वच्छंद प्रकृति के ये दो चार बातें देखकर मित्रता की जाती है, ठीक है ना। ये सही बात है, हम लोग देखते हैं बहुत स्वच्छंद है, बहुत फ्रीडम अपने आप को समझता है, बहुत चंचल है, जिसको जो मन पड़ा वो कह देता है, बहुत अच्छी छवि है इसकी, है ना। ये सब देख के हम क्या कर लेते हैं, उससे फ्रेंडशिप कर लेते हैं। ये सत्य है, अपने आप को टटोलिए आप, ठीक है। फिर आगे देखिए, पर जीवन संग्राम के साथ देने वाले मित्रों में इनमें से कुछ अधिक बातें चाहिए, ठीक है ना। जो जीवन संग्राम यानी कि स्ट्रगल ऑफ लाइफ, यानी कि जीवन में इतना संघर्ष है, है ना, अगर जो हमारी उसमें हमारी सहायता करे, उसमें कुछ और बातें भी हमको चाहिए। मित्र केवल उसे उसे नहीं कहते जिसके गुणों की तो हम प्रशंसा करें। मित्र उसे नहीं कहते कि जिसके हम गुणों की प्रशंसा करें, पर जिससे हम स्नेह ना कर सकें, जिससे हम अपने छोटे छोटे काम तो हम निकालते जाएं पर उसे भीतर ही भीतर घृणा करते हैं, वह मित्र सच्चे प्रदर्शक के समान होना चाहिए, ठीक है ना। यानी कि घृणा करते हैं ऐसा भी मित्र नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। मित्र कैसा होना चाहिए? मित्र सच्चे पथ प्रदर्शक के समान होना चाहिए, यानी कि हमारा सच्चा पथ प्रदर्शक, यानी हमें सही राह पर ले जाए, ठीक है ना, ऐसा मित्र होना चाहिए जिस पर हम पूर्ण विश्वास कर सकें, ऐसा होना चाहिए। भाई के समान होना चाहिए। भाई के यानी कि भाई क्या होता है, भाई का भाई के समान में बराबर का हिस्सेदार होता है, भाई सब सारी बातें कर लेते हैं, हर माहौल में उसे उस तरह से अडॉप्ट हो जाते हैं, ठीक है ना। तो भाई के समान होना चाहिए मित्र, है ना। और अगर भाई ही दोस्त बन जाए तो शायद उससे अच्छा दोस्त या उससे अच्छा मित्र हमें कभी नहीं प्राप्त होगा, ठीक है ना। जिसे हम अपना प्रीति पात्र बना सके, ठीक है ना, जिसे हम अपना प्रीति पात्र यानी कि हृदय से स्नेह कर सकें। हमारे और हमारे लिए हमारे बीच सच्ची सहानुभूति हो। क्या हो हमारे बीच? सच्ची सहानुभूति हो।
ऐसी सहानुभूति जिससे एक के हानि लाभ और दूसरा अपना हानि लाभ समझे, मित्रता के लिए आवश्यक नहीं है कि दो मित्र एक ही प्रकार के कार्य करते हो, ठीक है ना। मित्रता के लिए भी आवश्यक नहीं है कि अगर हमें कोई लाभ हो गया है तो हम उससे क्या खुश हो जाए, हानि हो गई तो नाराज़ हो जाएँ, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। जो मित्र एक ही प्रकार के कार्य करते हो, और ऐसा भी ना हो कि हमें हम एक ही फील्ड में काम करते हो, ठीक है ना। दूसरे फील्ड और दूसरी सोच और प्रवृत्ति का व्यक्ति भी हमारा मित्र बन सकता है, ठीक। हमारा मन मिलना चाहिए, हमारे विचार मिलने चाहिए, ठीक है ना। रुचि के भी हों, इस प्रकार की प्रकृति और आचरण की समानता भी आवश्यक या वांछनीय नहीं है, ठीक है ना। यानी जरूरी नहीं है, मैंने पहले जो बताया कि जरूरी नहीं कि हम एक ही फील्ड में काम करते हों, ठीक है ना। हमारी भावनाएं, हमारी सोच मिले, कार्य कुछ भी करें हम। दो भिन्न प्रकृति के मनुष्य के बराबर प्रीति और मित्रता रही। राम जैसे, राम धीर और शांत प्रकृति के थे, ठीक है ना। लक्ष्मण उग्र और उद्धात स्वभाव के थे। राम कैसे थे? धीर स्वभाव के थे। और लक्ष्मण कैसे थे? उग्र और उद्धत स्वभाव के थे। पर भाई, पर दोनों भाइयों में अत्यंत प्रगाढ़ स्नेह था, ठीक है ना। राम कितना मानते थे लक्ष्मण को, है ना, और लक्ष्मण कितना स्नेह करते थे अपने भाई को और आदर भी करते थे। इस प्रकार से दोस्ती और भाईचारा होना चाहिए। उदार तथा उच्चाशयकार और लोभी दुर्योधन के स्वभावों से कुछ विशेष समानता नहीं थी, ठीक है ना, ये आप भी जानते हैं। पर दोनों की मित्रता भी खूब निभी, ठीक है ना। कर्ण, कर्ण कैसा था? कर्ण सत्य के प्रति पर चलने वाला था। दुर्योधन क्या था? चतुर था, हर बात में चाल करता था, लेकिन फिर भी मित्रता दोनों के बीच में थी ना, और प्रगाढ़ मित्रता थी, ठीक है ना। अलग अलग होने के बावजूद भी मित्रता दोनों में थी। तो कुछ विशेषता समानता नहीं थी, यानी कि कुछ विशेषताएं जो समान नहीं थी, लेकिन फिर भी दोस्ती तो थी। पर उन दोनों में मित्रता भी खूब निभी। यह कोई बात नहीं है कि एक, एक, एक ही स्वभाव और एक ही रुचि के लोग में ही मित्रता हो सकती है। समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। जो गुण हम में नहीं है, हम चाहते हैं कि ऐसा कोई मित्र मिले जिसमें वो गुण हो। चिंताशील मनुष्य प्रफुल्लित चित्त का साथ ढूंढता है। चिंताशील जो व्यक्ति होता है वो अच्छा खुश मिजाज लोगों को साथ ढूंढता है, ठीक है ना। और अगर हमसे मैथ नहीं बनती तो हम चाहते हैं कि अगर हमारा दोस्त जो उससे मैथ बने, है ना, तो वो हमारी हेल्प कर देगा, है ना। और हमसे इंग्लिश बनती तो हम उसको बता देंगे, है ना। तो इस तरह से क्या हो जाता है, एक दूसरे का मनोबल बढ़ता रहता है। तो हमें जरूरी नहीं कि एक समान ही मित्र को हमें ढूंढना चाहिए, ठीक है ना, अपने से श्रेष्ठ भी ढूंढना चाहिए, ठीक है ना। निर्मल बलि का धीर उत्साही का है, निर्मल बलि धीर उत्साही का। निर्मल चाहता है कि मुझे वीरवान या धीर उत्साही वाला दोस्त मिले। उच्च आकांक्षा वाला चंद्रगुप्त और युक्ति उपाय के लिए चाणक्य का मुंह ताकता रहता था, ठीक है ना। देखिए, इतिहास गवाह है कि जैसे चंद्रगुप्त प्रथम जो थे, इन्होंने गुप्त वंश की स्थापना की थी, आप सभी कोई जानते हैं। तो ये भी अपनी जैसे कोई समस्या से ग्रस्त हो गए तो उसकी युक्ति के लिए, उसके उपाय के लिए चाणक्य का मुंह ताकते थे। चाणक्य कौन थे? इनके गुरु थे ना, उनका मुंह ताकते थे इनके राज्य में। नीति विशारद अकबर मन बहलाने के लिए बीरबल की ओर देखता था, ठीक है ना। और नीति विशारद यानी कि अकबर को, अकबर के राज्य में नौ रत्न पाए जाते थे, वो भी इतना विशारद था, लेकिन फिर भी क्या है, नीति से विशारद था, बड़ा योग्य था, ठीक है ना। कहा जाता है कि वह अनपढ़ था, लेकिन फिर भी उसकी जो नीतियाँ थी बहुत अच्छी थी, ठीक है ना। फिर भी वह मन बहलाने के लिए और जब कभी कोई समस्या में फंसा तो बीरबल की ओर देखता था और सोचता था बीरबल हो तो हमारा ये काम क्या हो जाएगा, हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, मित्र का कर्तव्य इस प्रकार बताया गया है कि उच्च और महान कार्यों में इस प्रकार की सहायता देना, मन बढ़ाना और साहस दिलाना कि तुम निज की सामर्थ्य से बाहर काम कर जाओ, है ना। यह कर्तव्य उसी से पूरा होगा जो दृढ़ चित्त और सत्य संकल्प वाला हो, है ना। यानी कहने का मतलब ये है कि मित्र क्या होता है, मित्र का कर्तव्य ये है कि क्या हो, मित्र उच्च महान कार्यों को करने वाला हो, दृढ़ संकल्पी हो, है ना, और हमें साहस दिलाने वाला हो कि हम कोई कार्य अगर कर रहे हो तो हमें बोले नहीं तुम कर सकते हो, तुम्हारे में समर्थ है, तुम पे कैपेसिटी है, नहीं तुम कोशिश तो करो, हो जाएगा, ऐसा कहने वाला मित्र हो। इससे हमें ऐसी ही मित्रों की खोज में रहना चाहिए जिनसे हमसे अधिक आत्मबल हो। हमें उनका पल्ला उसी तरह पकड़ना चाहिए जिस तरह सुग्रीव ने राम का पल्ला पकड़ा था। मित्र हो, प्रतिष्ठित हो और शुद्ध हृदय के हो, मृदुल मृदुल और पुरुषार्थी हो, शिष्ट और सत्यनिष्ठ हो, जिससे हम अपने को उनके भरोसे छोड़ सके, यह विश्वास कर सके कि उनसे किसी प्रकार का धोखा ना होगा, ठीक है ना। मित्र कैसा हो? सुग्रीव और राम की तरह हो, ठीक है ना। सुग्रीव के भाई बाली ने जब उसे घर से बाहर निकाल दिया था तो सुग्रीव ने राम से मित्रता की थी और राम ने ही उन्हें मित्र विजय दिलाई थी, ठीक है ना, और सुग्रीव का राज्य प्राप्त हो गया था। तो मित्र कैसा हो? राम की तरह हो और सुग्रीव की तरह हो, ठीक है ना, कि एक दूसरे की क्या है कमियों को नज़रअंदाज करते हुए जो जिसमें गुण है उसका उससे क्या करे, उसका सहानुभूति, उसका उत्साहवर्धन करता रहे। सत्यनिष्ठ हो, पुरुषार्थी हो। पुरुषार्थ का मतलब होता है जो हर तरह से योग्य हो, ठीक है ना, जिसमें अपने आप हम, जिससे हम अपने आप को उसके भरोसे छोड़ दें, विश्वास करके नहीं मैंने ये काम तुम्हारे ऊपर छोड़ दिया, मुझे विश्वास है कि तुम कर दोगे, मेरी ये समस्या है, तुम इसका निवारण करो और तुम जो निवारण करोगे वह अच्छा ही होगा, ऐसा हम विश्वास अपने मित्र पर कर सकें, ठीक है।
फिर इस पैराग्राफ से देखिए, जो बात ऊपर मित्रों के संबंध में कही गई है वही जान पहचान वालों के संबंध में ठीक ठीक है। जान पहचान के, जान पहचान के जो लोग हैं, जान पहचान के जो लोग हैं, सॉरी, जो बात जी ऊपर की बात हो, जो वही जान पहचान वाले संबंध हंद भी ठीक हैं। जान पहचान के लोग ऐसे हों जिनसे हम कुछ लाभ उठा सकते हों, ठीक है ना। जान पहचान के लोग ऐसे हो जिससे हम लाभ उठा सके, ठीक है, और हमसे लाभ उठा सके, जो हमारे जीवन में उत्तम आनंदमय करने के कुछ सहायता दे सकते हैं, यद्यपि उतनी नहीं जितनी गहरे मित्र दे सकते हैं, ठीक है ना। जान पहचान वाले हमारी सहायता करते हैं पर उतनी नहीं जितनी हमारी मित्र कर सकते हैं, क्योंकि मित्र कुछ भी कर सकता है, मित्र से बड़ा कोई नहीं होता, भाई भी नहीं होता, ठीक है ना। इसलिए मित्रता और मित्र को श्रेष्ठ शिखर पर रखा गया है। मनुष्य का जीवन थोड़ा है, उसमें खोने के लिए समय नहीं है। मनुष्य का जीवन बहुत थोड़ा है, कहने के लिए है यूँ ही साल गुजर जाते हैं और दूसरा साल लग जाता है, और जब हम देखते हैं, रियलाइज करते हैं कि हमने कितना पढ़ा, तो कुछ नहीं पढ़ा, ठीक है ना। क्या किया, कुछ नहीं किया, क्या सीखा, कुछ नहीं सीखा। इसलिए हर पल हर समय को सदुपयोग करते हुए क्या करना चाहिए, कुछ ना कुछ सीखते रहना चाहिए। यदि का और खा हमारे लिए कुछ नहीं कर सकते, ना कोई बुद्धिमानी या विनोद की बातचीत कर सकते, ना कोई अच्छी बतला बात बतला सकते, और ना ही सहानुभूति द्वारा हमें ढाढ़स बधा सकते, और ना हमारे आनंद में सम्मिलित हो सकते, और ना हमें कर्तव्य का ध्यान दिला सकते, तो ईश्वर हमें उनसे दूर ही रखे। हमें अपने चारों ओर जड़ मूर्तियाँ सजाना नहीं, हमारे हमें अपने ओर मूर्ख लोगों को, जड़ मीन्स मूर्ख है ना, मूर्ख लोगों को सजाना नहीं है कि इस चलो मूर्तियाँ रख लेनी है पत्थर की, जो बोल ना सके, है ना, जो कुछ कह ना सके, तो मूर्तियाँ थोड़ी ना, ये भीड़ थोड़ी ना इकट्ठा करनी है। कहने का मतलब ये है जड़ मूर्तियाँ। आजकल जान पहचान बढ़ाना कोई बड़ी बात नहीं है। कोई भी युवा पुरुष ऐसे अनेक युवा पुरुषों को युवा पुरुषों को पा सकता है। उसके साथ थिएटर देखने जाएंगे, नाच रंग में जाएंगे, सैर सपाटा में जाएंगे और भोजन का निमंत्रण स्वीकार करेंगे। यदि ऐसे जान पहचान के लोग से कुछ हानि ना होगी तो लाभ भी नहीं होगा। जो हमारे खुद पैसे में इंजॉय कर रहे हैं, आनंद कर रहे हैं, वो हमें क्या कर सकते हैं, क्या दे सकते हैं, क्योंकि हमारे ऊपर खुद डिपेंड है, है ना। पर यदि हानि होगी तो बड़ी भारी होगी, लेकिन जब हानि होगी ना तो बहुत भारी पड़ेगी। सोचो जो तुम्हारे जीवन में कितना नष्ट, जो तुम्हारे जीवन को इतना नष्ट कर रहे हैं, यदि ये जान पहचान के लोग उन मनचले युवकों में से निकले तो जिनकी संख्या दुर्भाग्यवश आजकल बहुत बढ़ रही है। जो दूसरे के पैसों में इंजॉय करना चाहते हैं, ऐसे लोगों की जो संख्या है बहुत बढ़ रही है, ठीक है ना। खुद कुछ नहीं करना चाहते, ऐसे लोगों की संगत हमें नहीं करना चाहिए। ओके।
उन सोहदों में निकले जो अमीरों की बुराइयों और मूर्खताओं की नकल किया करते हैं, है ना। सोहदों मीन्स होगा बुरे लोगों को, है ना। उन सोहदों से, उन बुरे लोगों से क्या करें, अपने आप को निकालें, बुरे आचरण वालों से निकालें जो अमीरों की और बुराई और बुराइयों और मूर्खताओं की नकल किया करते हैं, ठीक है ना। हमें ऐसे लोगों की संगत नहीं करनी चाहिए। दिन रात बनाव सिंगार में रहा करते हैं, दिन रात अपने आप सजाने में लगे रहते हैं, कोई काम नहीं करते, ठीक है ना। महफिलों में ओहो वाह वाह किया करते हैं, गलियों में ठट्ठा मारते, ऐसे नवयुवकों को बढ़कर शून्य निसार और सोचनी जीवन किस काम का, किसका है, है ना। ऐसे जो नवयुवक होते हैं, नवयुवक होते हैं, ऐसे जो युवा पुरुष होते हैं, उनका जीवन क्या है, शून्य और निसार और सोचनी है। वे अच्छी बातें सच्चे आनंद की कोई बहुत दूर हैं। उनके लिए ना तो संसार सुंदर और मनोहर है, उक्ति वाले कवि हुए हैं, और ना ही ना ही वह सुंदर और मनोहर युक्ति वाले कवि हुए हैं, और ना ही संसार के सुंदर आचरण वाले महात्मा हुए हैं, और ना ही उनके लिए बड़े बड़े अद्भुत कर्म किए, कर्म कर गए हैं, और ना ही बड़े बड़े ग्रंथकार ऐसे विचार छोड़ गए हैं, ठीक है ना। जो ऐसे लोग हैं जो निस्सार हैं, शून्य अवस्था में हैं, तो ना ही कोई काम करते हैं, ना ही उनके आचरण है, ना ही ऐसे लोग महात्मा बने हैं, और ना ही लोग ऐसे कवि हैं जो अद्भुत इस प्रकृति की वर्णन कर सके, और ना ही बड़े ग्रंथकार बने हैं, ठीक है। मनुष्य जाति के हृदय का सात्विकता में उमंगे उठती हैं और उनके लिए फूल पत्तियों में कोई सौंदर्य नहीं है, ठीक है ना। मनुष्य जाति के हृदय में उनके लिए कोई सात्विकता नहीं है, ना ही कोई उमंग है, ना ही फूल पत्तियों में कोई सौंदर्य बता सकते हैं कि इसमें खूबी क्या है, ऐसा कैसे है, क्योंकि कुछ जब निःशून्य है तो क्या करेंगे। झरनों का कलकल में मधुर संगति नहीं, संगीत नहीं, अनंत सागर तरंगों में गंभीर रहस्यों का आभास नहीं, उनके भाग्य में सच्चे प्रयत्न और पुरुषार्थ का आनंद नहीं, उनके भाग्य में सच्ची प्रीति का सुख नहीं और कोमल हृदय की शांति नहीं। जिनकी आत्मा अपने इंद्रियों के विषयों में लिप्त है, यानी कि इंद्रियां होती हैं ना, पांच इंद्रियां होती हैं, तो वो क्या मोह, लोभ, है ना, स्पर्श, तो ये सब सारी चीज़ें उसी में लिप्त हैं। इंद्रियां उनको अपने आप लिप्त कर दी। जब हम इन इंद्रियों से उठकर कुछ काम करेंगे, नींद तो आ रही है हमें, लेकिन सोना नहीं है क्योंकि पढ़ना है। हमें मन तो पढ़ रहा है कि नहीं हमें चीज़ों को प्राप्त कर ले, तो अपने बल पे प्राप्त करें, ठीक है ना। नहीं हमारे खाने की इच्छा है कि नहीं आज हम चाउमीन ही खाएंगे, लेकिन नहीं, अपने आप में कंट्रोल रखिए, नुकसान है, ठीक है ना, अपने स्वास्थ्य के लिए। इस तरह से जब अपने आप को बस में कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, इनमें लिप्त नहीं होंगे, इंद्रियाँ, है ना, सिक्स सेंस इनके बस में नहीं होंगे। और जब इनके बस में नहीं होंगे, हम अपने आप के विवेक के बस में होंगे तो हमारा कार्य अच्छा ही होगा। जिनका हृदय नीचाशयों से कुलसित विचारों से कलुषित होता है, ऐसे नशोन्मुख प्राणियों को दिन दिन अंधकार के पतित हो, होते देख कौन ऐसा होगा जो तरस न खाएगा, ठीक है ना। जिनका हृदय नीचशयों कुत्सित विचारों से कलुषित हो, जिसका हृदय, जिसका दिल जैसा हो, नीच प्रवृत्ति का हो, कुछ संगति का हो, ऐसे विचार जिसके कलुषित, जिसके विचार क्या हो, दूषित हो, ऐसे लोगों और ऐसे नशों उन्मुख, जो नशों नशे की ओर उन्मुख हो, यानी जो नशा करते हो, प्राणियों को दिन अंधकार में पतित होते देखकर ऐसा कौन सा होगा जो तरस ना खाएगा, ठीक है ना। ऐसे लोगों को तरस खाना चाहिए, ठीक है ना, उसे दोस्ती नहीं करनी चाहिए, उसे ऐसे प्राणियों का साथ ना करना चाहिए और उसे प्राणियों का साथ ना करे जो नशा करते हैं, ठीक है ना, जैसे राजश्री खाते हैं, कुछ भी करते हैं, है ना, अपना समय ऐसे ही इंजॉय करते हैं। और मैं, आप भी देखते होंगे कि आपके कॉलोनी में, ब्लॉक में, ठीक है ना, मोहल्ले में कुछ ऐसे लड़के होते हैं जो पढ़ते लिखते नहीं हैं और इतनी छोटी अवस्था नाइन्थ और टेंथ एट्थ से ही नशा करना शुरू कर देते हैं। ऐसे लोगों का बिल्कुल भी साथ ना करें, ना मित्रता करें, ये कहने का मतलब है। कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है। यह केवल नीति और सद्वृत्ति का ही नाश नहीं करता, बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वह उसके पैरों से बंधी चक्की के समान आन होगी, जो उसे दिन दिन अवनति के गड्ढे पर गिराती है। अगर किसी संगति जिसकी बुरी हो जाएगी, गलत लोगों की संगति में पड़ जाएगा तो क्या हो जाएगा, उसके पैर में चक्की बन जाएगी, यानी कि उसके पैर क्या हो जाएंगे, रुक जाएंगे, ठीक है ना। और वो क्या होगा, अवनति के गड्ढे पर, उन्नति ना करने, यानी कोई भी उन्नति नहीं कर पाएगा और गड्ढे पर गिरता चला जाएगा। यदि अच्छी होगी तो सहारा देने वाला बाहु के समान होगी। अगर अच्छी दोस्ती होगी तो क्या होगा, अगर कोई लड़का इंजीनियरिंग वो I T I T में क्वालिफाइड करके आया है या कि कोई कंपटीशन फाइट किया है, अगर हम उसके साथ रहेंगे तो वास्तव में उसका कुछ ना कुछ परसेंट, फिफ्टी परसेंट हमारे में अपने आप रहते रहते आ जाएगा, भले में भी कुछ ना सिखाए तो, ठीक है ना। और हमारा एक सहारा बनेगा, ठीक है ना, जब हम गिरने वाले होंगे तो ऐसे लोगों का साथ करना चाहिए। उसे निरंतर उन्नति की ओर ही उठाती जाएगी, वह क्या है, उसको विकास की ओर ले जाएगा, उन्नति की ओर ले जाएगा। इंग्लैंड के एक विद्वान आन ने को युवा अवस्था में राज दरबारियों की जगह नहीं मिली, है ना। युवा अवस्था में जब वो यंग थे तो उन्हें इंग्लैंड के एक इंग्लैंड का एक विद्वान है, वो कहता है कि जब मैं युवा अवस्था में था तो उसे जगह नहीं मिली वहाँ पर, ठीक है ना? तो क्या हुआ? इस पर ज़िंदगी पर अपने आप को भाग्य को सराहता रहा। वह क्या क्या वो यु, उस युवा को उस राज दरबार में जगह नहीं मिली विद्वान को, तो वह अपने आप को सराहता रहा। बहुत से लोग उसे इसे अपना बड़ा भारी दुर्भाग्य समझते थे कि वो दुर्भाग्य है उसका, है ना, कि उसको वहाँ पे जगह नहीं मिली। पर वह अच्छी तरह जानता था कि वहाँ वह बुरे लोगों की संगति में पड़ता जो उसकी आध्यात्मिक उन्नति में बाधक होते। यानी कि वो जानता था कि अगर मैं राजनीति के चक्कर में पड़ जाऊँगा तो जो मेरी आध्यात्मिक शक्ति है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगी, ठीक है ना। इसलिए अच्छा है कि मुझे उस राज दरबार में जगह नहीं लेकिन लेकिन बहुत सारे लोग जो अल्प बुद्धि के थे वो चाहते थे कि अरे उसके साथ बड़ा दुर्भाग्य हुआ, शायद उसे मिल जाता तो अच्छी सैलरी मिलती, ठीक है ना, अच्छा मान मिलता। लेकिन वह अपने आप को मन को मारने वाला होता, क्योंकि उसकी जो मन की अभिव्यक्ति है और जो मन का अध्यात्म है और श्रेष्ठ भक्ति है वो क्या है, खुद की स्वतंत्रता में होती है, ठीक है ना। कभी को कोई बांधना चाहे तो क्या बाँध सकेगा, नहीं बाँध सकेगा, ठीक है ना। इसीलिए कहते हैं जहाँ न जाए कभी वहाँ जाए, जहाँ न जाए रवि वहाँ जाए कभी, है ना। इसलिए जो विद्वान लोग हैं वह किसी सीमा के अंदर रहना पसंद नहीं करते, ठीक है ना। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनकी घड़ी भर के साथ साथ से भी बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है। अगर मिनट भर का साथ हुआ तो उनकी बुद्धि वो भ्रष्ट कर देंगे, क्योंकि उतने ही बीच में ऐसी ऐसी बातें कहेंगे, कही जाती हैं जो कानों में ना पड़नी चाहिए। चित्त पर ऐसे प्रभाव पड़ते हैं जिनसे उनकी पवित्रता का नाश होता है। बुराई अटल भाव धारण करके बैठती है और बुरी बातें हमारी धारणा में बहुत दिनों तक टिकी रहती हैं, ठीक है ना। इस बात में प्रायः सभी लोग जानते हैं कि भद्दे और फूहड़ गीत जितनी जल्दी ध्यान पर चढ़ते हैं उतनी जल्दी कोई गंभीर या अच्छी बात नहीं, ठीक है ना। यानी सपोज that for example, उदाहरण के लिए हम देखें तो जब गाने कोई अश्लील होते हैं, ठीक है ना, तो वो क्या होते हैं, बहुत जल्दी उसे बच्चे गुनगुनाने लगते हैं, ठीक है ना। लेकिन अगर कोई भजन होता है तो उसे क्या है, जल्दी दिमाग में नहीं बैठता, उसका अर्थ भी दिमाग में नहीं बैठता। कहने का मतलब कवि का इस पंक्तियों में ये था, ठीक है। यहाँ पर देखिए, एक बार एक मित्र ने मुझसे कहा कि उसने लड़कपन में कहीं कहीं से एक बुरी कहावत सुन ली थी, उसका ध्यान वह लाख चेष्टा करता है कि ना आए, फिर भी बार बार आता है। एक मित्र ने कहा कि मैं कभी जब छोटा था तो मैंने एक बुरी कहावत सुन ली थी, ठीक है ना, और मैं चाहता हूँ कि वो मैं दिमाग में नहीं आए क्योंकि बुरी है, लेकिन अचानक वो मेरे ध्यान में आ ही जाती है, लाख चेष्टा करता हूँ फिर भी।
जिन भावनाओं को हम दूर रखना चाहते हैं, जिन बातों से हम याद नहीं करना चाहते हैं, वे बार बार हृदय में उठती हैं, ठीक है ना? जो लहरें होती हैं बुरी आदतों की, वो बार बार उठती हैं, ठीक है ना? उन्हें हम क्या करना चाहिए? दबा देना चाहिए। और बेतती हैं कि ऐसा करो, लेकिन ऐसा नहीं करना है, इंद्रियों को अपने बस में करना है। अतः तुम पूरी चौकसी रखो, ऐसे लोगों को कभी साथी साथी ना बनाओ जो अश्लील हो, अपवित्र और फूहड़ बातों से तुम्हें हंसना चाहे, हंसाना चाहे। सावधान रहो, ऐसे ना हो कि पहले पहल तुम इसे एक बहुत सामान्य बात समझो और फिर सोचो कि एक बार ऐसा हुआ फिर ऐसा ना होगा, अथवा तुम्हारे चरित्र पर बल, चरित्र बल का ऐसा प्रभाव भाव पड़ेगा कि ऐसी बातें बकने वाले आगे चलकर सुधर जाएँगे। ऐसा नहीं होगा। जब एक बार मनुष्य अपना पैर कीचड़ में डाल देता है, तब फिर यह नहीं देखता कि वह कहाँ और कैसी जगह पर पैर रखता है। धीरे धीरे उन बुरी बातों में अभ्यास होते होते तुम्हारी घृणा कम हो जाएगी। पीछे तुम, तुम्हें उनसे चिढ़ ना मालूम होगी, क्योंकि तुम यह सोचने लगोगे कि चिढ़ने की बात क्या है। तुम्हारा विवेक कुंठित हो जाएगा, तुम्हारा मन भी दूषित हो जाएगा वही काम करते करते, देखते देखते, और तुम बुराई बुराई में भी अच्छाई देखने लगोगे, ठीक है ना? और तुम्हें भले बुरे की पहचान ना रह जाएगी। अंत में होते होते तुम भी बुराई के भक्त बन जाओगे। अतः हृदय के उज्जवल और निष्कलंक रखने वाला सबसे अच्छा उपाय यही है कि बुरी संगत और बुरी छूत से बचे। यह पुरानी कहावत है कि काजल की कोठरी में कैसो हूँ सयानो जाए, एक लीक काजल की लगी पै लगी है, ठीक है ना? यानी कि एक कहावत कहा गई है, कही गई है कि काजल की कोठरी में कैसो हूँ सयानो जाए, यानी कि काजल कोठरी में कैसे चला जाऊँ, अगर एक बार जाऊँगा तो क्या है वह, ये क्या है, एक लीक है, है ना, काजल की, जो एक बार लग जाएगी तो वो ज़िंदगी भर लगी रहेगी। इसलिए कोई भी ऐसा काम ना करे जो हमारे ज़िंदगी भर हमारे कलंक बना रहे, कलंक बना रहे। आया समझ में? तो स्टूडेंट्स, ये पाठ पूरा होता है मित्रता, है ना, जो हमारे पाठ दो में था। और इसके पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें मित्रता हमेशा अच्छे लोगों से ही करना चाहिए, जो हमेशा क्या हो, अभ्यासरत हो और क्या करें, अपनी पढ़ाई पर ध्यान देते हो, है ना।
इधर उधर की बातों पे ध्यान न देते हों, कोई नशो उन्मुख न हो, है ना? और क्या करें, जो हमें पथ प्रदर्शक के रूप में प्राप्त हो, है ना? ऐसे दोस्तों से हमें मित्रता करनी चाहिए, है ना? युवावस्था में हमें ऐसे सब चीज़ों को बहुत ध्यान देना चाहिए कि हमारा सामने वाला मित्र किस प्रकार का। अगर हम ऐसी मित्रता रखते हैं तो बच्चों आज ही अपनी मित्रता ख़त्म कर दीजिए, क्योंकि हमारे जीवन में जो उसकी छाप पड़ेगी वह ज़िंदगी भर हमारे साथ में रहेगी। आया समझ में? तो मित्रता हमेशा दृढ़ संकल्पी, सत्य संकल्पित और सुसंगत और अच्छे व्यक्ति से करनी चाहिए, ठीक है ना? इसी मित्रता पाठ का ये ध्येय है, उद्देश्य है, ठीक है? Thank you students.